बॉर्णिंग फ्रेंग्स आश्यूस की चल में आपका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट पोहा तो से पहले हम देख लेते हैं उसकी इंग्रेडियंस क्या क्या है उसके लिए हमें लगेंगे दो बड़े बावल पोहा नमक तेल प्याज टर्मरिक हल्दी हम जि जीरा ग्राउन नट्स है दनिया और मिर्च हरी मिर्च हमने पांच मिनिट के लिए इस पोहा को पूरी तरह से बिगो दिया है आप देख सकते इसको अभी हम उसकी रेशिपी स्टार्ट करेंगे उसके लिए हमने एक पैन रखा हुआ है और पैन में हम अभी दो टी स्पून ऑईल डालेंगे उसके बाद उसको थोड़ा हलका गरम गर लेंगे थोड़ा जैसे वो गरम हो जाता है उसके बाद हम सबसे पहले उसमें चिली डालेंगे जीरा और रही डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे उसके बाद हम उसमें प्याज डालेंगे उसको अच्छी तरह से हम मिलाएंगे परक्रीबन दो मिनिट तक हम उसे अच्छी तरह से प्राई करेंगे और दोस्तों उसके साथी हम उसमें चोड़ा सा नमक डालेंगे हमारी सौदा नुसा नमक डालना जरूवी इसलिए है क्योंकि प्याज अच्छी तरह से पॉप जाता है अगर हम इस वक्त उसमें नमक डालें और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे दोती मिन तक आपको उसे अच्छी तरह से मिक्स करना है देखिए अभी हमारा पूरी तरह से पैज पक चुका है अब उसने हम ग्राउन नट्स डालेंगे तो अच्छी तरह से मिक्स करना है अभी आप जैसे की देख सकते हूं कि अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है हम इसमें कि अच्छी तरह से मिक्स करना जोरूरी है दोस्तों कि उसका रह हमें जो हम पोहां बनाने वाले हैं उसमें आने आला है तो अच्छी तरह से मिक्स कर लें तो अभी हमारी प्रिप्रेशन अल्मोस हो चुकिया हम उसमें अभी पोहा डालेगें और पोहा डालने के बाद ज्यान में रखियो दोस्तों उसको अच्छी तरह से मिक्स करना जरूरी है तक्रीबन एक से दो मिनिट के लिए हमें उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है जब तक कि उसे पूरे इंग्रिडियंस का कलर ना आ जाए बहुत ही टेस्टी बनते हैं तो इसके लिए हमें सबसे पहले यह दान में रखना है कि उसे कंटिन्यूसली मिक्स करते रहना है जिससे कि उसे अच्छी तरह से कलर आ जाता है सिर्फ दो मिनिट उसे पकाना है अच्छी तरह से अभी जैसे कि आप देख सकते हो अच्छी तरह से पक चुके हैं पोहें तो अभी हम उसमें धन्या लालेंगे और देखिए दोस्तों हमारे इंस्टन पोहार रेडी हो चके हैं जिसमें कि हमें पांच मिनिट से ज्यादा टाइम नहीं लगा है तो आप एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगी तो आप कॉमेंट भी डाल सकते हैं थैंक्यू वेरिमच दोस्तों